हलो फ्रेंड्स आज हम आपको साइड अपसेट का मार्किंग समझाने वाले हैं साइड अपसेट का मार्किंग किस तरीके से किया आता है वो भी साड़े बाइस डिग्री का साड़े बाइस डिग्री का मैं आपको मार्किंग बताऊँगा इससे पहले जो मैंने वीडियो आपको बना करके दिखाया है वो 45 डिगरी का side upside बना करके दिखाया और यह जो हम बनाएंगे 25 डिगरी का बनाएंगे इसका मार्किंग अलग है और उसका मार्किंग अलग है और चैनल पर नए विजिट किये हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बिलाकर दबाए, ओन अट्पेशन पर क्लिक कर दें, तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं इस वीडियो को, ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा 100 x 50 mm का ट्रे है, और इसमें हमको साइड अपसेट बना जड़ 100 mm पे एक निशान लगा दिये, उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड, ये मार्किंग कर देना है आपको, तो चलिए इसको हम पहले मार्किंग कर लेते हैं, उसके बाद हम फिर आपको बताते हैं, ये मार्किंग हो गया फ्रेंड, उसके बाद आपने क्या करना है नौर्मली जब हम 45 डिगरी का अपसेट बनाते हैं साइड अपसेट हो चाहे 90 हो कुछ भी हो तो हम 40-40 mm पे दो मार्किंग करते हैं ठीक है लेकिन यह हमको साड़े 22 डिगरी का बनाना है साइड अपसेट तो इसमें आपको मार्किंग करना है 20-20 mm ठीक है हम 40-40 mm पे करते थे इसमें आपको 22 mm पे दो निशान लगा रहा है तो यहां से देख सकते हैं यह हमारा यहां पे मेजर्मेंट टेक है तो यहां से हम 20 mm यहां पे लेंगे और उसके बाद दूसरा यहां पे ठीक है तो देख सकते हैं 20 mm पे हमने दो दो निशान लगा दिये हैं 20 mm पे हमने दो निशान लगा दिये हैं इसको आप इसको भी मार्किंग कर ले कि तो यह मार्किंग हो गया फट्रेंज ठीक है तो आपको क्या करना है यह आपको देखने से आपको कटिंग किदर से करना अधर ही आपको ये तीन जो मार्किंग है आप इधर भी कर सकते हैं उधर भी कर सकते हैं आपको देखना कटिंग आपको किदर करना ठीक है तो हम इधर से कटिंग करेंगे तो ये तीनों मार्किंग हम इधर ले करके आते हैं तो यह देखिए तीनों मार्किंग हमारा इधर आ गया अब इसमें क्या करना फ्रेंड्स इसमें आपको कपलर बनाना है जैसा हम 45 डिग्री में या 90 में बनाते हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स यहां से एक कपलर का हमारा मार्किंग हो गया अब इसमें हमें एक भी कट लगाएंगे फ्रेंट्स यहां से आपको एक साइट से इसमें आपको एक भी कट का निशान लगा देना है यह देखे इस तरीके से यह भी का निशान लग गया फ्रेंट्स तो यह देखे यहां से हम इसको कटिंग करेंगे यह पूरा भी कटिंग क जो देख रहे हैं, यह center वाला line, यह center वाला line से आपको इधर एक निशान लगाना है, यह marking आपको इधर कर लेना है, यह आपको मिला लेना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको एक भी का निशान लगाना है, यहाँ पे भी आपको भी cutting करना है, ठीक है, यह अगर cutting नहीं तो आपको ट्रे बैंड नहीं होगा ठीक है फ्रेंट्स आपको मैंने पहले भी बताया है तो यह इधर का मार्किंग हो गया फ्रेंट्स अब आपको क्या करना है यहां पर आपको ध्यान देना है फ्रेंट्स यह देखिए हमको हापसेट कितना का बनाना है साइड अपसेड वह से हम अगर multiply करेंगे तो हमारा जो answer आएगा 1 for 1 यानि की 141 mm तो 141 mm answer आएगा तो normally जो हम offset बनाते हैं side offset हो या कोई भी offset हो तो उसको हम जो भी answer आते हैं यहाँ से उसको measurement करते हैं ठीक है तो यह हमारा 22 degree का साड़े 22 degree का side offset है तो इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड जो भी हमारा answer आएगा 1 for 1 से हम जो calculation की है जो भी answer आए 141 mm इसको क्या करना है फ्रेंड इसको plus करना है आपको दूगना करना है ठीक है 141 आया तो 141 से आपको फिर plus कर देना है तो यह हमारा जो total हो जाएगा 282 mm तो 282 mm जो होगी हमारा यह ठीक है 282 mm आपको 282 mm यहां से आपको measurement करना है ठीक है यहां से आपको 282 mm जहां पर भी आ रहा है वहाँ पर एक निशान लगाना यह center वाला line से यह जो देख रहे हैं यह center से आपको निशान लगाना ठीक है तो देख सकते हैं हमारा मेजर्मेंट टेप है 20 mm और उसके बाद फिर 20 mm यहां पर इसके बाद इसको आपको मार्किंग कर लेना सेम जैसे मैंने इधर किया है उसको मार्किंग कर लेते फिर आपको हम बताते हैं अब यह जो मार्किंग अपको इधर ले कराना कहा है तो यह तीनों है इसको इस को मार्किंगन लाकिंग लुए में इसके बाद भी विकट ले करेंगे तो पहले मिदर कर लेते हैं कंव्लिट ये देखे इदर का मार्किंग कमपलेट हो गया फ्रेंग्स अब इधर से आपको एक वीकट लगाना है तो यहाँ से आप एक वीकट लगा दें इसकोने से यह center में ठीक है यहां का cutting हो जाएगा तो अब यहां पर हमको कपलर के लिए आप जैसा मैंने मार्किंग किया है कि यह वाला आपको काटकर निकाल देना है और यहां से यहां कट करना है अंग दिखे फ्रेंड्स यह आपको cutting कर लेना है ठीक है तो यह जो है हमारा हिस्साइए वाला जो देख रहे हैं यह कपलर बन जाएगा यह हमारा कट के निकल जाएगा और उसके बाद यह सेंटर से यह सेंटर से आपको एक इदर मार्किंग करना इदर भी आपको भीकटिंग लगाना जैसा मैंने आपको उधर बताया तो यह आप सेंटर मिला ले यह भी कड़ भी आपका कड़ी आएगा ठीक है तो इस तरीके से आपको मार्किंग करना है फ्रेंड्स ठीक है जैसा मैंने आपको बताया है इसी तरीके से यह मार्किंग करना है साड़े 22 डिगरी का ठीक है फ्रेंट्स तो अब हम इसको आपको कटिंग करेंगे कटिंग करके इसको मोड करके भी दिखाएंगे तो वीडियो में बिने रहिए और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब पर लिए और अभी तक अगर कटिंग कर लिया है और आपको करके अपको दिखाएंगे Tamam तो यह देखिए यह हमने कटिंग कर लिया है हमारा कपलर बन गया है आप इसको मोडेंगे तो यह इसके अंदर आ जाएगा और यह इसके अंदर आजएगा फिर इसमें रुभिंग बोल्ल डालकर इसको ताइट कर देंगे अच्छे से अधिक यह हमने भी नहीं निकाला है यहां से ठीक है यह पूरा भी भी आप निकाल सकते हैं लेकिन हमने इसको बड़ा रखा इसलिए तागे अच्छे से इसमें रूपिंग बोल्ड डाल करके इसको अच्छे से टाइट कर सके हैं इधर भी हमन साड़े बाज डिगरी का बन करके तैयार हो गया है इसमेर हम ड़िए इसको एंदर यह तरह से अपको बेंड करना है तो अब ुआँ चलिए हम इसको height इसका measurement करके के हम दिखाएं गे Side से ये हमारा 100mm का Side Upset बना आये कि नहीं तो चलिए इसको measurement करते हैं अब हम आपको दिखाते हैं तो video बने रहिए तो देख सकते हैं अमने एक सिधा- beau गोग variables यह हमारा सीधा हो गया है अब हम इसका measurement करेंगे तो यह मारा measurement बराबर आएगा तो यह देखिए फ्रेंड यह हमने 100 mm पे एक पहले ट्रे पे रखा है measurement टेप और दूसरा टेप देखिए यह हमारा 200 पर है देख सकते हैं यह हमारा 100 mm का जैसे में आपको बोला था वाई सब बन चुका है यह हमारा 100 mm का साइड अपसे साड़े 22 डिगरी का बन गया फ्रेंड्स तो कैसा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नाये तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो चलिए फिर मज़ते हैं नेक्स वीडियो में